अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पे वेलकम कहती हूँ। हम जो पोएम कवर करने जा रहे हैं आज के लेक्चर के अंदर, that is Kingfisher, जिसको लिखने वाले Daud Kamal। Kingfisher किसे कहते हैं? बेसिकली एक परिंदा है। स्क्रीन पे देखें, आपको नजर आ जाएगी पिक्चर इसकी। इस परिंदे का काम क्या है? ये मास्टर ऑफ डाइव के नाम से मशहूर है। ये पानी में गोता लगाता है, मतलब पानी के अंदर डूब जाता है और डूब के पानी के अंदर वहाँ से मछली निकालता है और निकाल के बाहर आ जाता है और खा लेता है। ठीक है, ये इसका काम है और इसकी स्पेशलिटी भी है। एनी हाउ, जो हमारा Kingfisher, ये जो बर्ड है, ये जो परिंदा है, किस बेस पे फेमस है मैंने आपको बता दिया। ये सिंबल किस चीज़ का है? जो Kingfisher है बेसिकली ये सिंबलाइज करता है फ्रीडम को, करेज को, पावर को, एडवेंचर को, बैलेंस को, फर्टिलिटी को और गुड फॉर्चून को। ठीक है, मैंने क्या बताया? Good fortune, fertility, balance, adventure, freedom और करेज, ये सब जो है सिंबल एसोसिएट किए जाते हैं Kingfisher के साथ। ऑन द अदर हैंड हम देखेंगे कि इसके अंदर जो Kingfisher है वो एज अ मेटाफर यूज़ किया गया है। किसके लिए? अप्रैल के लिए। शुरू करते हैं पोएम को। आप देखेंगे साथ साथ कि जो पोएम है, पोएम के अंदर राइटर ने Imagery का यूज़ किया है। Imagery किसे कहते हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मैंने इसके ऊपर डिटेल लेक्चर बनाया हुआ है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप उस लिंक के ऊपर क्लिक करके उस लेक्चर को अप्रोच कर सकते हैं। और मैं आपको रिकमेंड करूंगी वो लेक्चर लाजमी सुनिएगा क्योंकि Imagery बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और Daud Kamal अपनी तकरीबन हर पोएम के अंदर Imagery का यूज़ करते हैं। तो एनी हाउ पोएम देखें, अप्रैल। पोएम की स्टार्टिंग हो रही है अप्रैल से। अप्रैल किसको सिंबलाइज कर रहा है? रीबर्थ को, रिवाइवल को, रीबॉर्न, रिफ्रेश को, ठीक है, फ्रेशनेस को, फर्टिलिटी को सिंबलाइज कर रहा है। और तो और अप्रैल सिंबलाइज कर रहा है लव को, ठीक है, इंपॉर्टेंट सिंबल लव, कि अप्रैल के अंदर बेसिकली जो यंग जनरेशन होती है उनका लव जो है वो ऑन पीक होता है, इसलिए अप्रैल जो है वो सिंबल ऑफ लव भी है। और अगर आपने चौसर की कैंटरबरी टेल्स पढ़ी हुई है तो उसमें देखेंगे वो बात किसकी करता है, वो शुरू ही अप्रैल से करता है, ठीक है, और अप्रैल की तारीफ कर रहा होता है, अप्रैल को प्रेज दे रहा होता है। तो ये वही अप्रैल है यहाँ पे यूज़ किया इसने। और वही अप्रैल हमने जब इलियट की पोएम पढ़ी थी द वेस्टलैंड, उसमें जब उसने वर्ड यूज़ किया था अप्रैल, तो वहाँ पे अप्रैल को उसने क्रूअलेस्ट कहा था कि ये क्रूअल मंथ है, इसमें
कुछ भी अच्छा नहीं होता। और ऐसा क्यों कहा था? क्योंकि उस टाइम पे जो मॉडर्न जनरेशन थी वो डिके हो चुकी हुई है, वो वेस्ट लैंडर्स बन चुकी हुई हैं, उनको अप्रैल के आने से कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता, वो रिवाइवल नहीं चाहते, वो रीबर्थ नहीं चाहते, वो फ्रेशनेस नहीं चाहते, जैसे उनकी लाइफ चल रही थी वैसे उस लाइफ को गुजारना चाहते हैं। क्लियर? तो हमने अप्रैल के स्टार्टिंग से दो पोएम्स पढ़ी थी, एक इलियट की द वेस्टलैंड और एक चौसर की Canterbury Tales. Anyhow, अभी हमारी थर्ड पोएम हम पढ़ने जा रहे हैं जो अप्रैल से शुरू हो रही है।
इसके अलावा जो आपको ये अप्रैल का वर्ड है ये टेड ह्यूज की पोएम द चौसर के अंदर भी मिलने को, पढ़ने को मिलेगा। तो इन शॉर्ट ये जो वर्ड अप्रैल है और ये जो मंथ अप्रैल है ये एक सिग्निफिकेंट मंथ है। क्यों? क्योंकि मैंने बताया इसके अंदर फर्टिलिटी ज़्यादा होती है, ये स्प्रिंग को लेके आता है, इसके अंदर रीबर्थ रिवाइवल होता है। क्लियर? अब देखें इसके अंदर राइटर किस सेंस में यूज़ कर रहा है। कहता है April is the kingfisher's beak which pierces the river's glad torment. Important word, glad torment. Glad torment मतलब हैप्पी टॉर्मेंट। टॉर्मेंट किसे कहते हैं? अग्नि को, दुख को, डिप्रेशन को, स्ट्रेस को। साथ में वर्ड लगाया गया जी ग्लैड, यानी कि हैप्पी। ठीक है, तो वो टॉर्मेंट जिससे आपको हैप्पीनेस मिले, वो टॉर्मेंट जिससे आपको खुशी मिले, वो दुख जिसके साथ आपको खुशी भी मिले। तो ये क्या है? दो कंट्राडिक्टरी वर्ड यूज़ किए राइटर ने। तो it means writer ने यहाँ पे ऑक्सीमोरोन का यूज़ किया है। क्या यूज़ किया? ऑक्सीमोरोन, जो कि एक फिगर ऑफ स्पीच है। और यहाँ पे राइटर ने मेटाफर यूज़ किया है, कैसे? कहता है April is the kingfisher's beak, कि अप्रैल जो है वो Kingfisher की बीक की तरह का है। ठीक है, बीक किसे कहते हैं? Kingfisher की इस चूंच को जिसके अंदर उसने मछली को दबाया हुआ है। ठीक है, तो कहते हैं अप्रैल जो है वो Kingfisher की बीक की तरह का है, जो क्या करता है, जो pierces the rivers glad torment करता है, जो दुख भरे दरिया को खुशी के साथ दो टुकड़ों में बांट देता है। और उसको दुख भी मिलता है ये काम करते हुए, लेकिन दुख के साथ साथ उसको खुशी भी मिलती है। मीन्स एम्बिवेलेंट फीलिंग होती है कि दो फीलिंग्स एक साथ, दो कंट्राडिक्टरी फीलिंग्स एक साथ होती हैं। अब यहाँ पे बताया क्या गया है, Kingfisher का काम क्या है? Kingfisher जो है अपनी चूंच के साथ दरिया को दो टुकड़ों में बांटता है और दो टुकड़ों में बांट के वो अपनी मछली निकाल कर खा जाता है। ये उसका काम है। और यहाँ पे अप्रैल के लिए भी सेम काम जो है वो बताया गया कि अप्रैल भी क्या करता है, अप्रैल भी दरिया को दो टुकड़ों में बांट देता है, जहाँ खुशी भी मौजूद होती है, जहाँ गम भी मौजूद होता है। और अगर हम लोग इसको क्रिटिकली इवैल्यूएट करते करते हुए देखें तो यहाँ पे रिवर जो है बेसिकली लवर के लिए भी यूज़ किया हो सकता है। कैसे? कि अप्रैल जो है उसने लवर्स को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है, जिससे उनको तकलीफ़ भी मिली है और लाइक खुशी भी मिली है। क्योंकि अप्रैल जो है वो सीज़न ऑफ लव है, ठीक है, और love is not an easy task. जो मोहब्बत है वो इजी टास्क नहीं है। और लव के बारे में बहुत सी आपको sad and joyous kind of interpretations मिलेंगी, मतलब ग्लैड टॉर्मेंट काइंड ऑफ, कि वो दुख है, वो ज़ख्म है, वो तकलीफ़ है जहाँ पे आपको खुशी भी मिलती है। और ये एक काइंड ऑफ इल्यूजन है, ठीक है। कहता है is this an image of our love, कहता है क्या ये हमारे मोहब्बत का इमेज है, क्या ये हमारे लव की रिप्रेजेंटेशन है। अच्छा यहाँ पे करेक्शन कर लीजिएगा, इज़ दिस एन इमेज पहले है, फिर उसके बाद नेक्स्ट लाइन में ऑफ ओवर लव है। तो राइटर पूछ रहा है क्या ये हमारे मोहब्बत की एक तस्वीर है या रिप्रेजेंटेशन है। और राइटर ये क्वेश्चन पूछते हुए इंजैम्बमेंट की टेक्निक यूज़ कर रहा है। इवन कि राइटर पूरी ही पोएम में इंजैम्बमेंट यूज़ कर रहा है। इंजैम्बमेंट क्या होता है कि जो सेंटेंसेस हैं पहले सेंटेंस को समझने के लिए दूसरे सेंटेंस को देखना, ठीक है, कि जो सेंटेंस है पहला वो दूसरे पे डिपेंडेंट है, इंडिपेंडेंटली हम लोग एक सेंटेंस का मीनिंग अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे। ऐसे ही इज दिस एन इमेज, किसकी इमेज है, नेक्स्ट लाइन में बताया ऑफ ओवर लव। इतना क्लियर हुआ आपको? अब यहाँ पे एक और इंटरप्रिटेशन देखें, यहाँ पे क्रुएलिटी ऑफ नेचर भी देखने को मिल रही है हम लोगों को। कैसे? ऐसे कि अप्रैल जो है उस मंथ के अंदर क्या किया जा रहा है, लोगों को दूर किया जा रहा है। अप्रैल के अंदर पार्टीशन क्रिएट की जा रही है। On the other hand Kingfisher क्या है, Kingfisher के अंदर पानी को, पानी को जुदा कर रहा है अपनी बीक के साथ, और क्या कर रहा है जी, एनिमल को खा रहा है। तो यहाँ पे हम लोग क्रुएलिटी भी देख रहे हैं नेचर की। एनी हाउ वापस चलते हैं, नेक्स्ट लाइन देखते हैं। कहता है कार्नेज। कार्नेज मतलब होता है जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा तादाद में लोगों को शहीद कर दिया जाए या लोगों को मार दिया जाए। In the rose valleys, rose valleys कहते हैं कहाँ पे कार्नेज हुई है, रोज़ वैलीज के अंदर। Under the first light of our wounds, कहाँ पे, first light of our wounds, जहाँ पे हमारे जख्म थे। ओवर वाउंड्स, वाउंड्स होते हैं जख्म को। अब यहाँ पे एक और चीज़ बताई जा रही है, कहते हैं ये तो क्या है, कार्नेज है, कत्लेआम हुआ है। किस जगह पे, जहाँ पे रोज़ वैलीज थी। रोज़ बेसिकली रेड होता है, यहाँ पे जो रोज़ है वो सिंबलाइज कर रहा है ब्लड को। कहता है क्या हुआ है, उस रोज़ वैलीज के अंदर कार्नेज हो गया है, कत्लेआम किया गया है, इतने लोगों को मार दिया गया है। और उन लोगों में जो पहला जख्म था, under the first light of our wounds, वो पहला जख्म हमारा था। यानी कि हम लोग यहाँ पे स्ट्रेस देख रहे हैं, क्योस देख रहे हैं, अगेन हम, हम अगेन हम यहाँ पे रियलिटी देख रहे हैं। और अगर हम इन लाइंस को एक और एंगल से देखें, वो क्या है, जब उसने पहले पिक्चर दिखा दी कि अपार्ट कर दिया गया, ठीक है, अप्रैल ने अपार्ट कर दिया, अलग-अलग कर दिया, तो पूछता है, कहता है क्या ये हमारे मोहब्बत की इमेज है? आगे से कहता है नहीं, ये तो कत्लो गारत है, कार्नेज है।
और ये तो हमें ज़ख्म दे रहा है। ज़ख्म कहाँ पे दे रहा है? रोज़ वैलीज ऐसी वैली जहाँ पे गुलाब उगे होते हैं, जो कि पीसफुल प्लेस है। हमने देखा था जब हमने इसकी the rebel पढ़ी थी, वहाँ पे भी पीसफुल प्लेस का इसने नाम लिया था, लेकिन वो वहाँ पे इमेज जो था वॉयलेंट क्रिएट करा था। वॉयलेंस दिखाई जा रही थी हम लोग को। सेम यहाँ पे भी हम लोगों को डिस्टर्बेंस वाली केओस वाली इमेज दिखाई गई है। यहाँ हम लोगों को इल्यूजन वर्सेस रियलिटी का थीम नज़र आ रहा है। और यहाँ पे देख रहे हैं हम लोग, जो टोन है बड़ी ही डिप्रेसिव टोन है, जिसके अंदर बात की जा रही है कि ये सब कुछ हो रहा है, क्या ये मोहब्बत है? ये मोहब्बत तो नहीं है। रेड जहाँ पे रोजेज़ हैं, उस रोजेज़ की वलीज के अंदर भी एक कत्लो गारत है ये, कत्ल आम है ये, जहाँ पे ज़ख्म मिल रहे हैं। अब नेक्स्ट लाइंस देखिए उसमें क्या होता है। क्लाउड्स डिटैच देमसेल्व्स क्लाउड्स भी, बादल भी खुद को दूर कर लेते हैं। किससे? फ्रॉम डिसकॉन्सुलेट ट्रीज ऐसा दरख्त डिसकॉन्सुलेट कहते हैं, ये देखो जो दरख्त मैंने स्क्रीन पे दिखाया हुआ है, ऐसा दरख्त जो कि तन्हा हो, उदास दरख्त। कहते जब दरख्त उदास होना, उस उदास दरख्त से भी बादल भी दूर हो जाते हैं। मतलब जब पर्सन अकेला हो ना, यहाँ पे अगर हम लोग अपेरेंट लाइक डेप्थ मीनिंग देखें तो अकेले पर्सन के ऊपर किसी का भी साया नहीं रहता, सब उसे तन्हा छोड़ जाते हैं, कोई भी उसके साथ नहीं रहता। The future curves on another shore अब क्या है, जो इंसान का फ्यूचर है वो भी कहाँ लाई कर रहा है? एन अदर शोर, यानी कि एक और सी साइड है या लेक है, उसके करीब जो एज होता है उसके ऊपर इंसान का फ्यूचर लाई कर रहा है, मतलब खालीपन सा है। आगे देखें, tongues of water cradle over startled dreams. Startled dreams कहते हैं कि एक हैरान करने वाले ख्वाब, ऐसे ख्वाब जिनको पूरा होना बहुत मुश्किल है। और कहते हैं वो ख्वाब कहाँ पे रह रहे हैं? Tongues of water cradle. Water cradle मतलब पानी का झूलना, पानी का बहना। और आपने ग्लेशियर देखे होंगे कि बर्फ़ के जो पहाड़ होते हैं, वो पहाड़ क्या होते हैं? पिघलते हैं, पिघलते हैं और पिघलते पिघलते ख़त्म हो जाते हैं, ठीक है, फिर दोबारा से ग्लेशियर इकट्ठा होता है। तो एनी how वो जो ग्लेशियर है, वो जो बर्फ़ के पहाड़ हैं, जब वो पिघल रहे हैं ना, कहते हैं उस तरह से जो हमारे हैरत अंगेज़ ख्वाब है ना, वो भी पिघलते जा रहे हैं। कि फिर यहाँ पे खालीपन सा दिखाया गया हुआ है, एम्प्टीनेस दिखाई गई है यहाँ पे कि राइटर बेसिकली जब भी पोएम लिख पोएम लिख रहे हैं ना, रिजेक्टेड टोन दिखा रहा है यहाँ पे। उसके बाद है मॉस ग्रोन स्टेपिंग स्टोन्स। ये स्क्रीन पे देखें, ग्रीन ग्रीन आपको नजर आ रहा होगा, तो ये इसको कहते हैं मॉस ग्रोन। मॉस बेसिकली आपने देखा होगा जब भी अगर आप कागान नारान या फिर मरी वाली साइड कहीं पे भी ऐसी जगह पे गए हो जहाँ पे पानी मुसलसल गिर रहा होता है पत्थर के ऊपर, तो वहाँ पे ग्रीन ग्रीन से जो है ना कोई चीज़ उग जाती है, तो वो जो ग्रीन ग्रीन सी चीज़ होती है उसको कहते हैं मॉस।
कि इवन के पड़े पड़े पत्थरों के ऊपर भी, ऐसे पत्थर जहाँ पे कदम रखे जाते हैं, वहाँ पे भी मॉस उग चुकी हुई है, वो भी यूजलेस हो चुके हुए हैं। The stars burn fiercely, fierce कहते हैं गुस्से से, शिद्दत के साथ। इवन के सितारे भी, सितारे बेसिकली क्या होते हैं, ट्विंकलिंग करते हैं, चमकते हैं ना, यहाँ पे बर्न्स फायरसली, गुस्से से चमक रहे हैं, गुस्से से जल रहे हैं। और ये सब कुछ क्यों लग रहा है? क्योंकि एमलेसनेस, होपलेसनेस है, रेस्टलेसनेस है, रदलेसनेस है, ठीक है। उसके बाद क्या है, क्रूलिटी है हर जगह पे। यहाँ पे नेचर देखें, सितारे भी जल रहे हैं, जो स्टेपिंग स्टोन्स थे जहाँ पे कदम रख के चला जाता था, वहाँ पे भी मॉस उग चुकी हुई है। इवन के जो हमारे ख्वाब थे, हैरत अंगेज ख्वाब, वो भी कहाँ पे है, वो भी टंग्स ऑफ वाटर के ऊपर, वाटर क्रेडल के ऊपर क्या है, झूल रहे हैं। और फ्यूचर का कुछ पता नहीं, क्योंकि फ्यूचर जो है कर्व्स ऑन अनदर शोर, किसी दूसरे लेक के किनारे के ऊपर पड़ा हुआ है। कहता है they tell us what we are, ये सब चीज़ें बताती हैं हमें कि हम कौन हैं। मतलब यहाँ पे एम्प्टीनेस की बात की जा रही है, बात की जा रही है क्रुएलिटी की, क्रुएलिटी ऑफ नेचर की बात की जा रही है, इल्यूजन वर्सेस रियलिटी की बात की जा रही है। जब लास्ट ना they tell us what we are, ये एक रियलिटी को डिपिक्ट करे कि हम क्या हैं, हम यूजलेस हो चुके हुए हैं, हम लोगों ने अपने आप को खो दिया हुआ है, हमारे अंदर एम्प्टीनेस है। थ्रू आउट जो पोएम की टोन है वो पैसिमिस्टिक टोन थी, जबकि अप्रैल भी सिंबल है फर्टिलिटी का, Kingfisher भी सिंबल है फर्टिलिटी का, गुड फॉर्चून का। तो राइटर ये कहना चाह रहा है कि गुड फॉर्चून आएगा अगर हम स्ट्रगल करें तो, ठीक है। तो यहाँ हमारी पोइम हुई कंप्लीट। I hope कि आपको ये पोइम जो है क्लियर हो चुकी होगी। इसमें राइटर ने एलिट्रेशन का भी यूज़ किया था, लाइक यही एग्जांपल देख लें स्टेपिंग स्टोन्स। और इसके अलावा जो पूरी पोइम है वो फ्रेगमेंट्स, फ्रेगमेंट्स की फॉर्म में थी। इंजैम्बमेंट यूज़ किया राइटर ने, मतलब हम लोगों को पहला सेंटेंस समझने के लिए दूसरे टेन-, दूसरे सेंटेंस पर रिलाई करना पड़ रहा था। पर्सोनिफिकेशन का यूज़ किया राइटर ने, जैसे कि डिस्कॉन्सलेटरी, डिस्कॉन्सर्ट मतलब उदास, तो दरख्त जो है वो क्या उदास होता है, दरख्त तो नॉन लिविंग थिंग है, तो राइटर ने नॉन लिविंग थिंग को लिविंग थिंग की क्वालिटी दी, तो it means writer ने इसके अंदर पर्सोनिफिकेशन भी यूज़ किया। एंड Imagery तो थ्रू एंड थ्रू पॉइंट के अंदर यूज़ हो रही है, कभी कोई इमेज क्रिएट कर रहा है राइटर तो कभी कोई इमेज क्रिएट कर रहा है। मेटाफर का यूज़ किया, टाइटल इटसेल्फ जो है वो मेटाफर है अप्रैल के लिए, ठीक है। तो ये हमारी पोएम के जो भी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स थे, I hope कि आपको क्लियर हो चुके होंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ, तब तक दुआ में खास याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।